हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में। Happy Investors जहां पर आपको मिलता है छोटे छोटे वीडियोस में बड़े बड़े मल्टी बैगर और बड़े बड़े Stockmarket के न्यूज़। तो सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज बात करेंगे वीकली updates की। तो वीकली updates की सीरीज़ में आज देखेंगे कौन से स्टॉक्स में इस वीक में सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, कब से ज़्यादा हमें प्रॉफिट देखने को मिला। तो चलिए जाते हैं उन स्टॉक्स पर। दोस्तों तो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा Stock Note एप्लीकेशन का। अगर आप Stock Note एप्लीकेशन में ऐसी ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ और इंपॉर्टेंट updates के न्यूज़ चाहते हैं हमारे जैसे, तो आप Stock Note एप्लीकेशन में अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं, डीमैट अकाउंट। बिल्कुल आपको इसके बेनिफिट्स भी मिलेंगे अगर आप हमें डिस्क्रिप्शन में दी गई हुई लिंक से आप अकाउंट खुलवाते हैं तो बिल्कुल आप Stock Note एप्लीकेशन में अकाउंट खुलवा सकते हैं। चलिए बात करते हैं updates की। तो इस वीक में हमें बहुत ही बढ़िया मेटल सेक्टर के अंदर गेन देखने को मिला है दोस्तों। काफ़ी दिनों से वापस मेटल सेक्टर कंसोलिडेट कर रहा था, लेकिन कोरोना के वजह से और चाइना में फ्लड की वजह से बहुत ही ज़्यादा डिमांड बढ़ रही है। किसकी? पेस्टिसाइड्स की बढ़ रही है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स में भी तेज़ी देखने को मिल रही है, स्टील और इंफ्रास्ट्रक्चर के मटेरियल में भी तेज़ी देखने को मिल रही है। तो इसका फ़ायदा हमारी इंडियन मार्केट को ज़रूर होगा। मेटल सेक्टर आगे बढ़ने लग गया है। तो अगर हम बात करें नेशनल एल्यूमिनियम की, तो तेरह प्रतिशत का एक वीक में रिटर्न दिया है दोस्तों नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी ने। सेल ने बारह प्रतिशत, साढ़े बारह प्रतिशत का दिया है। एस आर एफ ने दिया है दस प्रतिशत के पास करीब करीब साढ़े नौ प्रतिशत का रिटर्न एक वीक के अंदर। स्विंग ट्रेडर्स के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, जिन्होंने Invest किया होगा उन्होंने। और आठ से नौ परसेंट जैसा सन टीवी ने दिया है और जिंदल स्टील ने भी आठ साढ़े आठ परसेंट का दिया है। तो देख सकते हैं दोस्तों Top Gainers में ज़्यादातर मेटल स्टॉक्स हैं, तो मेटल स्टॉक्स धूम मचा रहे हैं इस वीक। अगर हम नेगेटिव की बात करें तो कौन से हैं टॉप losers, तो अगर हम टॉप losers की दोस्तों बात करें यहाँ पर, तो टॉप losers में आ जाते हैं यहाँ पर एक तो ये आ जाएगा लिट Singh L I C housing finance आ जाता है, जिसके अंदर नौ से दस प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली है। भेल आ जाता है जहाँ पर सात साढ़े सात प्रतिशत की गिरावट देखने को मिलती है। ग्लेनमार्क में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है, साढ़े छः परसेंट से डाउन है। आर बी एल भी साढ़े पाँच प्रतिशत से डाउन है और चोला फाइनेंस भी साढ़े चार प्रतिशत से डाउन है। अब आपको जिन स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है उनको तो नज़र में रखना ही है। स्टील सेक्टर काफ़ी आगे बढ़ सकता है, काफ़ी infrastructure growth, India developing country है और इंडिया में अभी चाइना में चाइना में क्योंकि फ्लड आया है तो इंडिया में अच्छे खासा हमें ऑर्डर्स भी देखने को मिल सकते हैं फॉरेन कंपनीज़ के द्वारा। इन बड़ी कंपनीज़ को ज़रूर इसका फ़ायदा होगा, तो आप इन पर नज़र बनाकर रख सकते हैं। दूसरी बात, अच्छी अच्छी कंपनीज़ जैसे कि भेल, L I C, L I C housing finance, इनके ऊपर अगर आप अलग से वीडियोस चाहते हैं स्विंग ट्रेडिंग के लिए तो मुझे ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम ज़रूर इस पर एक वीडियो अलग से बना देंगे। और इन पर ज़रा नज़र बनाकर रखिएगा क्योंकि house L I C housing finance और भेल काफ़ी अच्छा खासा गिर चुके हैं, तो स्विंग ट्रेडिंग में हमें एक अच्छा खासा मौका मिल सकता है। आप चार्ट और रेजिस्टेंस टेक्निकल एनालिसिस को देख करके ही, फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही कोई डिसीजन लीजिएगा। बाकी मैं इस पर अलग से वीडियो बनाता रहता हूँ, आप सजेशन में दे सकते हैं।
बात करते हैं वॉल्यूम की डेटा की। अभी ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डेटा होता है दोस्तों, जब भी हम किसी भी Stockmarket के एनालिसिस की बात करते हैं, स्पेशली जब हम वीकली एनालिसिस की बात करते हैं तो प्राइस के साथ साथ हमें वॉल्यूम भी देखने को मिलना बहुत एनालिसिस करना ज़रूरी होता है। तो हम वॉल्यूम की अगर दोस्तों बात करें यहाँ पर, तो वॉल्यूम में सबसे बढ़िया एक अच्छा खासा मैं पॉजिटिव पॉइंट आपको तो बोलना चाहूँगा कि वॉल्यूम हमें एस बी आई लाइफ में अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। ठीक है, वॉल्यूम चेंज की बात करें, यहाँ पे चेंज जो बता रहा है ये वॉल्यूम का चेंज है दोस्तों। तो अच्छा खासा इस वीक में वॉल्यूम देखने को मिला है एस बी आई लाइफ में। एस बी आई लाइफ के अंदर वॉल्यूम देखने को मिला है, इसका अब दो रीज़न हो सकता है। पहला रीज़न, जब भी कोई स्टॉक में वॉल्यूम देखने को मिलता है तो इसके दो रीज़न हो सकते हैं। या तो बड़े प्लेयर ने एग्जिट मारा है, ठीक है, बड़े प्लेयर ने अगर वीक में थोड़ा थोड़ा करके म्यूचुअल फंड ने अगर एग्जिट मारा हो तो ऐसा हो सकता है, या फिर कोई बड़ा प्लेयर एंटर हुआ है, ठीक है, ये दो रीज़न हो सकते हैं। तो आपको एस बी आई लाइफ को रखना है। अशोक लेलैंड के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा आपको क्या चाहते हैं अशोक लेलैंड पर। अशोक लेलैंड में अच्छा खासा वॉल्यूम देखने को मिला है, इसका रीज़न ये है कि अशोक लेलैंड के अंदर काफ़ी अच्छी खबर आई है, तो इसकी वजह से हमें अशोक लेलैंड में वॉल्यूम देखने को मिला है। और आप इस पर अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए ऐड कर सकते हैं। पर्सनली मेरा काफ़ी फेवरेट स्टॉक में से एक है, तो अशोक लेलैंड पर भी आप नज़र बनाकर रखिएगा, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट एस आई पी के फॉर्म में करना शुरू कर सकते हैं। बाकी जी, जी आई सी आर ई के भी वॉल्यूम देखने को अच्छा मिला है, सबसे कम वॉल्यूम लुपिन के अंदर देखने को मिला है हमें। और और फार्मा, और फार्मा और डिवीज़ लैब पर भी आप नज़र बनाकर रख सकते हैं, इनमें भी अच्छी खासी हलचल देखने को मिल रही है। क्योंकि कोरोना की थर्ड वेव पास आ रही है तो फार्मा सेक्टर पर भी अच्छा खासा हमें नज़र बनाकर रखना है। बाकी मैंने आपको बता दिया है S B I life, Ashok Leyland, मेरे ये दोनों स्टॉक काफ़ी फेवरेट रहे हैं। और एल्यूमिनियम सेक्टर भी अच्छा चल रहा है, स्टील सेक्टर अच्छा चल रहा है, तो इन कुछ सेक्टर पर आपको नज़र बनाकर रखनी है अगले वीक। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कर देना। हम ऐसे ही छोटे-छोटे वीडियोस में बड़े-बड़े मल्टीबैगर आपके लिए लाते रहते हैं, रोज़ वीडियोस लाते हैं। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक फ्री में हमारे लिए एक लाइक दबा दीजिएगा, आपका कुछ नहीं जाएगा, हमें बहुत ही ज़्यादा प्यार मिलेगा आपका। तो मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले एपिसोड में, अच्छे वाले updates के साथ, अच्छे वाले स्टॉक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Happy Investors. Bye bye.